दोस्तों, भारतवासियों के लिए बहुत ही खुशखबरी की बात है, बहुत ही खुशी वाली बात सरकार ने दी है। भारत सरकार ने खुद का ऐप स्टोर लॉन्च करने का फैसला किया है, जो कि सही भी है। दोस्तों, मेरा नाम है तनवीर और आप देख रहे हैं talk with Tanveer YouTube channel. आत्मनिर्भर भारत के तहत भारत सरकार ने खुद का ऐप स्टोर लॉन्च करने का फैसला किया है। MEITY ministry of electronics information technology के अंतर्गत आने वाली सीडैक, वही सीडैक जिसने भारत का पहला सुपर computer बनाया था, जो कि भारत के लिए बहुत ही के काम किए हुए हैं। इसी के अंतर्गत इस ऐप स्टोर को बनाने का जिम्मा सीडैक को दिया गया है। जैसा हम सब जानते हैं कि कोई भी ऐप स्टोर, जैसे आज हम लोग जो स्मार्टफोन को यूज कर रहे हैं वह जो है वह गूगल का प्रोडक्ट है और गूगल ऐप स्टोर उसमें पहले से ही इंस्टॉल होता है। लेकिन भारत सरकार ने इस ऐप स्टोर को, जैसे ही ऐप स्टोर हमारा लॉन्च हो जाता है तो इंडिया में एंड्रॉयड का जो मार्केट शेयर है वो 97% है। अब इसमें क्या होता है कि जो भी इंडिया के डेवलपर हैं अपने ऐप को डेवलप करते हैं उनको प्ले स्टोर पर रखना पड़ता है। इसके लिए उन्हें गूगल से कांटेक्ट करना पड़ता है और गूगल इसके बदले में भारतीयों से गूगल इसके बदले में 30% मतलब एक मोटी रकम लेता है। इसके अलावा जो बिलिंग देता है वह भी गूगल अपना एक बिल देता है। इसके अलावा इसमें होता क्या है, अब इसमें क्या समस्याएं आ रही है कि जो भारतीय डेवलपर हैं इनको असंतोष भी है और गुस्सा भी है, क्योंकि इतने ज्यादा फीस लगते हैं। इसके लिए भारत सरकार ने इससे फायदा क्या होगा? फायदा ये होगा, अभी भारत सरकार ने कुछ दिन पहले चाइनीज ऐप 50-60 ऐप बैन किए, जैसे टिकटॉक। अब टिकटॉक को बैन किया तो भारत ने बैन किया, लेकिन इसको बैन कराने के लिए मतलब भारत में न चले इसके लिए भारत को एप्पल प्ले स्टोर और गूगल प्ले स्टोर को रिक्वेस्ट करनी पड़ी कि भारत में बैन कर दिया जाए, मतलब भारत में ना चल पाए, तो भारत को रिक्वेस्ट करनी पड़ी। लेकिन जैसे ही अगर भारत का ऐप स्टोर लॉन्च हो जाता है तो यह काम मात्र चुटकी में हो जाएगा, यह काम मात्र चुटकियों का रह जाएगा। जैसे ही भारत सरकार चाहती है बैन कर देगी। लेकिन एक और फायदा यह है कि अगर जो भी हम लोग मोबाइल यूज करते हैं एंड्रॉयड का, उसमें गूगल प्ले स्टोर पहले से ही होता है। लेकिन अगर ऐप स्टोर की जगह अगर ऐसा हो जाता है, गूगल प्ले स्टोर की जगह भारत का ऐप स्टोर इंस्टॉल हो जाता है, तो जितने भी आप डाउनलोड करोगे वो गूगल भारत के ऐप स्टोर से लॉन्च करेंगे। इसको देखने के लिए आप गूगल पे मोबाइल सेवा ऐप स्टोर जैसे गूगल पे सर्च करेंगे आपको लिस्ट आ जाएगी जहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं एक बार आपको गूगल पे चल के दिखा देता हूं जहां से आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। इस ऐप स्टोर पे भारत की सरकारी ऐप और इंडियन डेवलपर ऐप उपलब्ध हैं। बस आपको गूगल पे टाइप करना है मोबाइल सेवा ऐप स्टोर।
करने के बाद हम थोड़ा सा इसको ड्रैग कर लेते हैं ऊपर। आप देख रहे हैं, आपको दिख रहा होगा ये जैसे उमंग है, आरोग्य सेतु है, डिजी लॉकर है, भीम है, इस तरह से बहुत ढेर सारे ऐप हैं जिस पर आप आसानी से देख सकते हैं। और मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे उमंग ऐप देखिए यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन दिया हुआ है। इसके अलावा यहाँ पे प्राइस फ्री है और 251 डाउनलोड भी हो चुके हैं। दोस्तों ये वीडियो कैसी लगी आप लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, और आप क्या सोचते हैं इस भारत सरकार के इस कदम के बारे में लोग हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अपनी राय दें। तब तक के लिए हमारे वीडियो को देखते रहिए और वीडियोस को देखने के लिए जय हिंद।